नमस्कार। आजकल टाइम लिमिट बड़ी सेंसिटिव वाली चीज़ होती जा रही है। तो अभी एक वीडियो पहले मैंने आपसे डिस्कस किया था नोटिस भेजने की टाइम लिमिट। अब रिसेंटली एक जजमेंट आया मद्रास high court का, जहाँ पे उन्होंने ये बोल दिया कि 54 सेक्शन के अंदर जो टाइम लिमिट दी गई है that is recommendatory, it's not mandatory. अब यहाँ से क्या हो गया, एक हड़कंप सा मच गया है डिपार्टमेंट के अंदर। तो मैं जिन लोगों को नहीं पता उनके लिए बता दूँ, सेक्शन 54 रिफंड की बात करता है GST के अंदर, और 54 सबसेक्शन 1 ही कहता है कि जो रिफंड की एप्लीकेशन है उसको दो साल तक file किया जा सकता है। अब तो कोर्ट ने ये क्यों कह दिया कि दो साल की जो डेट है वो मैंडेटरी नहीं रिकमेंडेटरी है? तो कोर्ट ने ऐसा इसलिए बोल दिया क्योंकि वहाँ पे शब्द इस्तेमाल किया गया है मे। तो सेक्शन का टेक्स्ट है, अभी आप अपनी स्क्रीन पे एक बार देख सकते हो। तो जैसा आप यहाँ पे देख रहे हो वर्ड यूज़ किया गया है मे। तो कोर्ट ने कहा कि मे का मतलब होता है कि भाई करो चाहे ना करो, तुम्हारी मर्जी है। तो यहाँ पे अब समस्या खड़ी होगी कि कोर्ट ने इसको ऐसे इंटरप्रेट कर दिया कि मे का मतलब है कि आप उसके बाद भी कर सकते हो। ऑल्दो मेरा पर्सनल ओपिनियन और मैं पर्सनल कह रही हूँ तो it's completely personal, it's not a formal advice और लीगल ओपिनियन। लेकिन एक जो भी मैंने आज तक पढ़ा है उसके हिसाब से मेरा जो ओपिनियन है वो ये है कि शायद वहाँ पे मे वर्ड इसलिए यूज़ किया गया था कि रिफंड आपको file करना है तो आप दो साल तक कर सकते हो, अदरवाइज आप मत करो, आपकी मर्जी है भाई, आपकी मर्जी, आप छोड़ दो अपना रिफंड, मुझे क्या। तो आपको मैंडेट नहीं किया गया। देखो फ़र्क होता है दो चीज़ों में, रिफंड लेना आपका अधिकार है, तो वहाँ पे डिपार्टमेंट आपको ज़बरदस्ती नहीं करेगा कि नहीं रिफंड तो तुझे file करनी ही पड़ेगी। डिपार्टमेंट कह रहा है कि तुम्हें file करनी है करो, वरना तुम छोड़ सकते हो, तुम्हारी मर्जी है। लेकिन जहाँ पे लाइबिलिटी होती है, जैसे रिटर्न file करनी है, उसमें लाइबिलिटी पे करनी है, तो वहाँ तो आपको लॉ मेकर यही कहेगा ना कि नहीं तुम्हें ज़बरदस्ती file करनी पड़ेगी। तो वो जो मे वर्ड है उसको शायद गलत तरीके से इंटरप्रेट कर लिया है कोर्ट ने, एंड I am hoping कि ये केस जब आगे एक हायर बेंच के पास जाएगा तो शायद ये डिसीजन उनका रिवर्स भी हो जाएगा। तो उन्होंने क्या बोल दिया कि भाई सेक्शन 54 में जो है वो रिकमेंडेटरी है, उन्होंने कहा कि आप दो साल के बाद भी कर सकते हो। पहली चीज़ तो ये कि किसी भी लॉ में अगर कोई टाइम लिमिट दी गई है तो भले ही उसके साथ मे वर्ड यूज़ किया गया हो, लेकिन फिर वो रिकमेंडेटरी हो तो उसको कोई सेंस ही नहीं बनता। मतलब मैं आपको बोलूँ कि अच्छा ठीक है एक महीने बाद तुम रिटर्न file कर देना, तुम्हारा मन करे तो, नहीं करे तो मत करना, तो महीना बोलने का फ़ायदा ही क्या हुआ। सो मैंने I am giving you a particular date, तो ऑफकोर्स वो डेट इसीलिए होती है क्योंकि मैं उस डेट तक उसको टाइम बार कराना चाहती हूँ। और दूसरी चीज़ ये कि जैसे मैंने बोला कि इंटरप्रिटेशन ये है कि तुम file करना चाहो तो दो साल तक कर दो, वरना तो मत करो। कोर्ट ने बोला कि तुम दो साल तक file करना चाहो तो कर दो, वरना तो मत करो। जैसे एक होता है ना कॉमा से कैसे मीनिंग चेंज हो जाता है, तो या तो खैर वो भी नहीं था, यहाँ पे उन्होंने इंटरप्रिटेशन ली अलग तरीके से नहीं। लेकिन अभी खुशी की बात यह है कि जिनकी पुरानी रिफंड की एप्लीकेशन पेंडिंग पड़ी हैं, फिलहाल इस वाले जजमेंट को कोट करके एटलीस्ट आप लोग ट्राई कर सकते हो कि यार मेरी भी रिफंड की एप्लीकेशन प्लीज़ एक बार देख लो। मेरे पास बहुत सारे कॉल्स आते हैं कि यार रिफंड जो है ना दो साल की टाइम बार्ड हो गई मैडम, कोई तरीका कोई सॉल्यूशन है क्या। फिर हम लोग जो वो टाइम लिमिट जो को, कोविड की वजह से निकलवा दी थी सुप्रीम कोर्ट ने, उस पूरे को काउंट कर कुरा के देखते कि यार कहीं पे कुछ निकल सकती है क्या पॉसिबिलिटी, तो अब तो क्या वो पॉसिबिलिटी के चांस नहीं रहते। लेकिन अब इस जजमेंट के बाद आप इसको लेके कम से कम जो मद्रास high court के जुरिस्डिक्शन में लोग आते हैं वो तो थोड़ा सा फ़ायदा उठा सकते हैं। एक बार तो अपनी रिफंड एप्लीकेशन आप लोग फाइल करके देख सकते हैं, क्या पता हो ही जाए। और जब तक कोई हायर कोर्ट इसको रिवर्स नहीं करती तब तक तो आप इसको इम्प्लीमेंट करा ही सकते हैं। तो आई होप ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल रही होगी। Thank you so much.